आईपेल का 47 मैच डली कैपिटल्स और सन्राइजर हैदराबाद के बीच होगा ये मैच दुबई इंटरनाशनल स्टेडियम में आज शाम साधिस साथ बजे से खिला जाएगा सन्राइजर्स हैदराबाद के लिए प्लेओफ में जाने की ये आखरी उमीद है अगर सन्राइज सन्राइजर्स आज का मैच हारती है तो वो टूर्रामेंट से बाहर हो सकती है सन्राइजर्स हैदराबाद ने लगातार ने राचा जनक प्रदर्शन किया है और आज का मैच हैदराबाद के लिए बिल्कुल भी आसान नहीं होगा क्योंकि एक तरफ उसके सामने डेली जो कि लगभग प्ले आफ में पहुँच चुकी है अगर आज दिल्ली जीतती है तो प्ले आफ में दिल्ली की जगा सुनिश्चित हो जाएगी डेली कैपिटल्स की टीम भी पिछले दो मैचों से अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पा रही है कि क्यार के खिलाफ तो ये पूर समय पर विकेट निकाल कर दिये हैं और इस मैच में दिल्ली के तेज गेंदबाज का गीसो रबाड़ा और एंरिक नौर्किया का सामना हैदराबाद के बल्ले बाजों के साथ आसान नहीं होगा दिल्ली कैपिटल्स की ओपनिंग का मसला भी लगातार बर करार है प्रित्वी पंत का बल्ला भी सीजन काफी खामोश नजर आ रहा है संराइजर्स हैदराबाद के बल्ले बाज के इन विलियमसन की चोट के बारे में अभी तक कोई भी जानकारी नहीं है अगर वो खेलते हैं तो टीम की बल्ले बाजी को मजबूती देंगे और ऐसे में हैदराबाद के इस गेंदबाज जेसन होल्डर को बाहर भी जाना पड़ सकता है हाला कि टीम की गेंदबाजी फिर भी बहतर इस्तितिम है इसलिए हैदराबाद को एक अच्छे बल्ले बाज की जरूरत है इस सीजन में हैदराबाद दिल्ली से दूसरी बार भिड़ेगी पहले मैच में IPL की पलपल की अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा डिजिटल चैनल TV9 भारतवर्ष झाले बल्ले बल्ले चैनल TV9 भारतवर्ष